शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अलो हां भाया ये हैं सेठ हरी लाल भूत नाम सुनकर चौक गयना आप आए समझाता हूं आप समझें आप हरिलाल का गोत्र भूत है इसलिए इनका पूरा नाम हरिलाल भूत है हरिलाल कबाड का एक मज़ा हुआ व्यापारी है सिक्का चलता है हरिलाल का इस कबाड के व्यापार में इस धंदे में इसके मुकाबले का कोई और कबाडी नहीं है हरिलाल साइकल से लेकर मोटर गाड़ी तक के हर सामान की खरीद फिरॉक्त करता है वेताज बादस्या है हरिलाल कबाड के इस धंदे का नंदा करना कोई हरिलाल से सीखे सो रुपए की चीज एक रुपए में कैसे खरीदी जाती है और एक रुपए की चीज सो रुपए में कैसे बेची जाती है यह हरिलाल अच्छे से जानता है कबाड के इस धंदे से अरिलाल ने करोडो रुपए कमाया है लेकिन कंजूस ही अरिलाल के अंदर कोट कोट कर भरी है अरिलाल जरा मोडरन जमाने का कंजूस है अरे ना देसी ना भी देसी पानी रगड के काट दे मैं सब जानू तुमारे चोचले जेव से पैसा निकार देगे और अब बात सुन मेरी ये ले बिलेड पकड़ इससे दाड़ी बना दिये और धोके ना मनने वापिस दे दियो चार-पास दाड़ी बने है एक शेव बिलेड से कमाल है सेड़ जी बिलेड भी साथ लेके चलते हो अरे सेड़ जी मैं भी दुकान कोल के बैटाऊं मने भी दोर पे कमाने हैं दोर पे कमाने हैं? खीक है ले पकड़ दोर पे हो गई कमाई अब तो खुश चल दाड़ी बना जल्दी क्या सेड़ जी इतना पैसा कमाते हो मरकर छाती पे लेकर जाओगे क्या? हाँ लेकर जाओंगा छाती पर और साथ पर तन्ने भी लेकर जाओंगा जादा बड़ बड़ बतना कर रहा है चल दुल दिसे ताड़ी बना कई सो कंजूस मरे होंगे तो उनके बराबर अकेला हरीलाल पैदा हुआ है पर अगर बात समाद सेवा की हो तो हरीलाल कभी पीछे नहीं हटता हर महिने की पहली तारिख को हरीलाल जरूरत वंदो को मुफ्त राशन बाड़ता है अपनी बरादरे में भी हरीलाल की काफी धाक है एक एहम स्तम माना जाता है हरीलाल को अपनी बरादरी का पूरी बरादरी हरीलाल का सम्मान करती है या फिर यूँ कहें कि पूरी बरादरी अपने आपसी मसले सुलधाने के लिए हरीलाल का ही दर्वाजा खट-खटाती है माफी मांगो आप पहले मेरे से मत मांगो, इन से माफी मांगो, और आप इन से माफी मांगो, और गले लगो दोनो आगे से जगडे की शिकायत ना है, एक परिवार की तरह मिल जूल कर रहना है तुम दोनों को, ठीक है? हाँ, बस ठीक है, अब आगे से शिकायत नहीं मिल लीजिये तुमारी कई सो मसले थाना कचहरी में पहुँचने से पहले ही हरिलाल की बैठक में निप्टा दिये जाते हैं हरिलाल मातारानी का अनेन्य भक्त है अपने दिन की शुरुआद हरिलाल मातारानी की पूजा से ही करता है और ये है निकुंज सेठ हरिलाल का बारह साल का बेटा चोटे भूत ओ मेरे चोटे भूत अरे कहां चला गया अरे मेरे जिगर का टुकड़ा अरिलाल निकुंज को प्यार से छोटा भूत कहकर बुलाता है चोटे भूत ओ मेरे चोटे भूत पापकू मैं लगता हूँ जान वस्ती है हरिलाल के निकुंज में हरिलाल चाहता है कि उसका बेटा भी धन्दे में उसी की तरह माहिर खिलाडी बने इसलिए वो कभी कभी किसी न किसी बिजनिस डेल में उसी साथ ले लेता है निकुंज भी बड़ी सिद्दत से धन्दे के दाओं पेंच सीखता है आज हरिलाल एक होटल खरीदने के लिए उत्रा खंड जा रहा है सौदा मुनाफे का है इसलिए निकुंज भी साथ है और ये हूं मैं दिवान सेठ हरीलाल भूत का ड्राइवर पिछले दस साल से मैं सेठ हरीलाल भूत की गाड़ी चला रहा हूं और आज जो कहानी मैं आपको बताने जा रहा हूं उसका चश्मदीद गवा मैं खुद हूं क्योंकि इस सफर में कुछ ऐसा हुआ जिसकी कल्पना मैंने कभी सपने में भी नहीं की थी ये कहानी है सेठ हरीलाल की मन्ना रेट तो थारे को बता दिया था फेर भाया एक बात पर कितनी बात करनी ऐसी चीज इस भाव में पूरे बजार में नहीं मिलेगी मारो रेट दो लाख रुपियों का है तन्य ले नहो तो ले नीतो भाया तेरी मर्जी जै माता की डेड़ी ना पटे हो सोदा अरे पट जावेगा कितने पैसे लगा रहा था एक लाख अठान्वे हजार प्या दे रहा था दो हजार के पीछे सोदा रुप गया तो बिठा दे ते सोदा बेटा ये सोदा तो बिठा बड़ा है धंदे में होसला रखना पड़े है सामने वाले की जलूरत को समझकरी सोधा बिठाना पड़ता है नी तो जल्दवाजी में मुनाफा घट जावेगा समझेओ? जी डेटी सीख ले धंदे का ये उसूल और हाँ तन्ने किती बार समझाया है कि मनने बाप बुलाया कर ये के डेटी डेटी बुलावे है बेटा तन्ने अंग्रेज स्कूल में इसलिए भेजू ताकि तो दुनियदारी सीख सके ना कि अपने संसकार भूल जावे अरे बेटा हम जमीन से जुड़े हुए लोग है अपने देश से प्रेम और अपनी माटी से प्रेम हमारे खून में है खून में हमें तरक्की करनी है मगर अपनी पैचान खोकर नहीं आई बात समझ में जी वापू शाबबाश ओ दिवान कितना रास्ता बचाया अभी होकूम 35-45 किलोमेटर दूर और है अभी अच्छा फिर तो घंडाई सफर रह गया अभी चल लगादे दिवान कोई गणा सफर कट जावेगा हाका का हनी सिंग लगा दो कि iyi लगा दो हनी सिंग ओ कोई रजस्थाने का एक है नँ अरा चोड़ अनी सिंग ओ दिवान अरे लगादे में महारार मारी चांदनी का फेवरेट गाना और जो महारी शादी में बाज्या था अरे गाना तो शुरू से लगादे भाया ताकि अपने को मजोत पूरो आवे जी उकुम हाँ जैसे जैसे कहूंगी मेरे करता जीयो तू मेरे किसी भी बात बेना कभी न कहियो तू हाँ जैसे जैसे कहूंगी मेरे करता जीयो तू मेरे किसी भी बात बेना कभी न कहियो तू मेरे आगे पीछे डॉलियो मुझे प्यांग से जानू पोलियो इतने खादिर मैं सबसे मूँ और लूँगी रे हाँ जै मारो नकरे ना ठावेगा बल मा छोड़ दूँगी रे हाँ मा छोड़ दूँगी रे हाँ मा छोड़ दूँगी रे सूट दिलाने बढ़ेंगे सुणले हर्मईने कई सारे हाद में गंदर पैर में पायन लगते मुझे को आप्यारे बलाना हीरो बनियो ना तू टो गाठा की करियो ना प्यार से करके बाते जुणले चाहला की करियो ना मैं धर के का मों जाना जाना लोड दूंगी रे जे मारो नखरे ना थावेगा मर्मा छोड़ दूंगी रे हुग मेरा अऊनूंगा तेरी हाह मिलाऊंगा ørl जूटे हाप रूपस केयरता हूं गौरी तुझ फॉरेंटूर कराऊंगा त liken low को तेरी जुशोपको समानूगा तुझा प्याल ते लड़ाऊंगा हो जाएगी teşekkür yourself तू मैं आँके तुझे मना लंगा ज्टर लगता है वाई कोड दिल मेरा तोड के जययो नव हओँ खारे नखे रे शब उठा लूगा मुझेक को छोड के जययो न we'll we will we'll we'll we next ten कि अंचे हैं या जालेगा थैंट निया जान्दी अरे क्या कावे है या तो अमरे जाना ही नहीं है रोकियो दिवाण आगे रोड बंध है, यहां से जाना होगा पर भाई साब हमें तो सीधे जाना है यहां से नहीं जा सकते, आगे लेंड स्लाइड हुआ है इधर से घुम के जाना होगा, चलिए ओ भाया, एक मिनट सुनियो, यह रास्ता तो मने पता ही नहीं है अरे भाई साब, आप तो खाम का टेंशन ले रहे हैं यह रास्ता भी गोंकर आगे में रोड से मिल जाएगा चलिए अब निकलिए अरे भाया, कुछ ले दे के बाद खतम कर, जाने दे, देर हो रही है भाय साब इस लेंदर के चक्र में जयान से जाएगे, समझे चलिए निकलिए, पिछे ट्रैपिक हो रहा है चलो जाओ, आगे बड़ो पिछे ट्रैपिक हो रहा है, चलो चलो, चलिए, चलिए जदी निकलिए जदी चलो कर दो कर दो ओ दिवान कहां तक आगए ओकों कुछ पता ने चल रहा यह तो रास्ता भी एकदम सुनसान है और आस पास भी कोई दिखाई नहीं दे रहा अच्छा मुडवाया उस पुलिस वाले ने चलते ही जा रहे हैं चलते ही जा रहे हैं ऐसा कर दिवान किसी होटल पर गाड़ी लगा ले आज की रात यही रुखते हैं कद सुभा देखेंगे जी उकों फुटल नंड देशिм होटल डिंडोंगदिंग आई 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 यह सेट जी ही इस डिंडोंगदिंग होटल का केय टेकर का मालिक पिलुद अगेरेट आपका वेलकॉम करता है आपकी क्या सिवा कर सकता हो मैं इस अस्तभल में कोई रहने लायक जगे है क्या सेट जी ये फाइफ स्टार होटल है यहाँ इंसान रहते हैं जानवर नहीं हाँ तो इंसान के रहने लायग कोई कमरा बमरा है इसमें तो केटैगरी बोलो ना कौन सी चाहिए हाँ तो दे दे कोई सस्ता सा कमरा सस्ता तो मेरे पास 500 रुपे वाला है सेट जी तो 500 वाला चल जाएगा, हमें राती तो काटनी है लेकिन एक बात मैं पहले बोल रहा हूँ बात मैं मुझे कुछ मत बोलना इस कमरे में कभी पानी आता है, कभी नहीं आता है और दूसरा, मच्छर होंगे ये नहीं होंगे इस बात की कोई गारेंटी नहीं है मेरी ये होटल है कमार खाना है तो तो 500 रुपे किस बात के मांग रहा है बैट के, पान्सो रुपे कि राय सिर्फ बैट का ले रहा हूँ अगर आपको A1 क्वालेटी फैसिल्टी वाला कमरा चाहिए तो मेरे पास कम से कम हजार रुपे वाला कमरा है जिसमें 24 गंटे पानी ट्वालेट में रहेगा और एक भी मच्छर आपके कमरे में नहीं होगा इस बात की पूरी गारेंटी है मेरी ए तो मेरे रिलेक्सेशन, पीस, फुल एंच वाला बोले को दूँ ठीक है भाया, हजार वाला दे दे पर फैसिलेटी पूरे चाहिए बाद में कुछ उपर नीचे नाओ जावे आई हाई यारी सेड़ जी, आप टेंशन क्यों ले रहो आपको मैं फाइफ स्टार वाली फैसिलेटी दूँगा आप तो बस मेरा पैन पपड़ो और साइन करो आप कि आपको भी सेड़ी ये रहा फाइफ स्टार रूम कासा लगा फैसे लागा अफास काला ते हुआ पाइप आपको आपको नाचे नाचे आपको पहसा जी सेड़ी ये रहा 5 जी प्तार रूम कैसा लगा आपको गंटा लगा अरे कहे का फाइविस्टार रूम में भाया अरे तू तो क्या रहा था कि 24 गंटे पानी ट्वालेट में आएगा तो बाल्टी भर के पानी के हमारे सर पे मार निकले लाया है जूटा कहीं का ना सेड़ी ना पिल्लो दा ग्रेट कभी जूट नहीं बोलता मैंने आपसे कहा था कि 24 गंटे पानी ट्वालेट में रहेगा देख लीजी रह रहा है खलत बात नहीं सेड़ी अरे सेड़ी आप टेंशिन क्यों ले रहे हो आप सिर्फ एंजॉय करो और किसी काम की जरुवरत हो तो सिर्फ आवास लगाएगा पेल्लो दा ग्रेट हाजिर हो जाएगा गुनाइट सेड़ी सेड़ी आपने पंजाबी में कुछ कहा अरे ऐसी सिच्वेशन में पंजाबी चला करे या भाया यह यह बात आपने बिल्कुल सही गई कि ऐसी सिच्वेशन में सिर्फ पंजाबी चला करे है ना आए ना सब अराम करें सब ला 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 अर्म अर्म मच्छर केतने हैं यार यहां पे साला अबे साले बिल्लू तेरी मां की आख मच्छरों में सुलवा रखा रहा है अबे तू यहां रासलीला देख रहा है वहां कमरे में मच्छरों ने तांडव मचा रहा है साले भूखे कुत्तों की तरह नोच रोच करके खा रहे हैं क्या यह थी तेरी गारंटी मैं हाज जोड़ का सौरी बोलता हूं माइ फाल्ट माइ मिस्टेक पिल्लू की गलती है आप टेंशन मतलो सेड़ आप यह लो यह क्या है गारंटी गारंटी हां कमरे में मच्छन ना होने की गारंटी इसे लगाओ और चैन की नींस हो जाओ कमरे में जितने भी मच्छन रहे ना सब टपक जाएंगे आपकी कसम एक भी नहीं बचेगा तू इस गारंटी की बाद कर रहा था हाओ साला फ्रॉड कहीं का जाओ तो मुझे कब मिलोगी है फॉव है है जाचा साफ पांच हजार रुपय será रूपे हाई饅 महेंगा बाट क्या Tetapi hun यह उतना और क्या वाह चाची वाला कमरे आपनी पसंड किया था और आप अपनी बाढ से बुप कर रही हो अरे कमरे तो सारे इक जैसे ही है न अरे शाचा एसी चलाया हो या मोख़न पार देने पड़ेगी और फेंडेगरम पाणी का फवार नहीं अरे हम ना आय तेरे पवारे से हम तो तो घर से नाय यह एछ हो या नहीन हाए हो पर चौर्बशसटे पानी था ना था पैसे तो देने पड़ेंगे और था डिनर ढ और अड़ आ अपने रोड़ हैं अरे चाचा, खाया हो या नहीं खाया हो, पर डिनर था, पैसे तो देने पड़ेंगे, अब एक दूसरे का मूझ या देख रहे हो, सीधे तरीके से पैसे देदो, वन्ना मुझे दूसरे तरीके से भी पैसे निकालने आते हैं, अब पैसे दे रहो या पुलिस को बलाओ, यार, तू तो बहुत बड़ा चीटर है, चीटर को या फटीचर, पैसे तो देने पड़ेंगे, चाचा, है और नहीं, है, पिल्लूदा ग्रेट, चल अब तू दस अजार पर उटा चाचा को दे, दस अजार पर चाचा को, सेड़ जी दिमाग फिर गया है तुमारा, अब मैं क्यो चाची तो छेड़ने को तयार थी, पैसे तो दे नहीं पड़ेंगे, चल अब देदा सजार रुपे, देरा यह मैं पुलिस को रहा हूं, जेट यह देरा हूना मैं, यह चाचा, पाच हजार और दे, चेल की रोटिया सेख़ा दूंगा, पिल्लू दा ग्रेट, गंदा मत कर, धन्दा कर धन्दा, समझा कुछ, अब पिल्लू दा ग्रेट धन्दा करेगा तो इमानदारी से करेगा, तोटे बिखरे ख्वाब थे जो, अब जुड़ जाएंगे, हम जाके उचे आसमा में, अब उड़ जाएंगे, आजादी है हमें जीने की, हम जीए जैसे भी, ना कहीं रुकने वाले, अब हम तो वैसे भी, हसके जी जिन्दगी, जिन्दगी, तेरी है ये जिन्दगी, हसके जी जीन्दगी, जीन्दगी, तेरी है ये जीन्दगी, ना सोचा था जो अब हो रहा है, नए उड़ान है, नए आसमान है, जीने को मिले, जितने भी अब ये अपल, जीले आज वो, ना सोच क्या होगा कल है सुखू, यहाँ चैन है, खुशियों से भरेने, है खुश, तु ये देखकर, ग дум-भी अरान है । भाउ सक्तोंन छोठास खसके जीन, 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 पिर है, भाउ सक्तोंन छो उरा है खसके जीन, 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 सिंदे गी ओ, सिंदे, सिंदे सिंदे, सिंदे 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 इतने जल्दी उकुम डिजल तो बर्वाना था लेकिन पुलिस वालों ने गाड़ी यहां मुडवादी और इस रास्ते पर अब भी तक कोई पैट्रोल पंप नहीं आया हूं फिर अब हुकुम मैं देखता हूं आज पास किसी पैट्रोल पंप से डिजल ले आता हूं यह तो महावारत हो गई ठीक है दिवान तू डिजल ले करा तब तक मैं वहां सामने चाय की दुकान पर बैठा हूं जी हुकुम आजा है मेरे छोटे भूत आओ जी यह है जगमोहन जगुटी स्टॉल का मालिक जगमोहन थोड़ा बड़ बोला है सहाब लेकिन दिल का हीरा आदमी है बैठो ओ भाया जड़ा दो कप चाय और एक प्लेट मिक्स पकोड़ा दे दियो दो कपच्या है जब पैसे पूरे दे रहा हूं तो चीनी भी पूरी राखियो आजी आजी क्यो नहीं देड़ी अ मतला बापू मैं चाओमिन खाऊंगा क्या चाओमिन हाँ चाओमिन हाँ चाओमिन यह गोटु घाट कितने दूर है भाया यह जी बीस पचीस कोलो मीटर है यह से और आज तो हाँ सड़क पहाड गिर गया है तो सारा ट्रेफिक यह से जा रहा है जी चलो अच्छा है हमारी मजे है कि कुछ धंदा दो चार रूपे का जादे ही हो जाएगा यह पहाड क्या आए दिन गिर जाते हैं हाँ जी गिरता ही रहता है जी जब बारी से आती ही न तो गिर जाता है लेकिन हमारे यह के लोगों को फार्क नहीं पड़ता है यह जो ट्रेफिक आता है और जब जब पहाड गिरा मुझे मज़ा आ गया जी कहना नहीं चाहिए कि य अच्छा खासा मारा धंदा हो जाता है तो आपको चीनी सारा मज़े दाल डालता हूं मैं जी पहाड़ों में गुजर बसर करना आसान नहीं है जी क्या करिएगा पता नहीं कब क्या कर जाएं पाड़ चीजी ऐसे होते हैं इसकी था पाना मुश्किल है और हमारे यहां पाड़ों में यही कहा जाता है कि अगर पहाड किसी पर महरबान हो गए तो रात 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 राजा बन जाता है नहीं तो हमारी तरह बनाते रही है पच्छी साल से तो बना रहा हूं अभी योर देखते हैं कब तक पाड़ महरबान नहीं होते है नहीं तो खराब तो नहीं हुई है बस उसमें तेल खतम हो गया है मशीन है भाया तेल पानी डाले जाओ और चलाए जाओ उसको तो उसके खुराब चाहिए यह बात मशीन है तो तेल पानी तो चाहिए मैगी तो खा के देखिये जी आपको मंबई दिल्ली कलकत्ता में असी बैगी नहीं मिलेगी तेलो जी यह तियार हो गया एलो जी यह आपके गर्मगरम पकोड़े यह आपके मैगी यह लार्टें तो बहुत पुराना लग रहा है अजी यह हमारे परदादा के जमानी के एजी एक अंग्रेज था साब उसमें खुछ होकर मेरे परदादा के नामें दी थी फिर परदादा से हमारे दादा के पास आई और दादा के पास से हमारे पिताजी के और पिताजी के पास यह मेरे पास आई तब से मेरे पास – अच्छा I की है लार्टेम की अखरोग में वह साहभ इस बिजली के जमाने के जलानी और अगर जरुत नहीं पड़ने के तो भेजस हैं, बेच सोुनम दे दूगा अंग clicked परदादा की निसानी है, पुरानी ही सही, यादे जुडियों यह से, बेच के क्या करूंगा? हेलो? हाँ, अच्छा कितना भ्याज? और कितने साल का लोने? पास्सम? अरा, भाया, माफ कर, मन्या, कोई लोन वोन न चाहिए गाड़ी लेनी होगी, तो मैं नकत में ले लूँगा, समझो? लोन ले लो, ये ले लो, वो ले लो, बस एक बार इनका चक्कर में फंस जाओ, तो भाया गईव हैं स्पानी में अरा, बुरा हाल कर देवे हैं लोन वाले, पहले तो फोन करकर के लोन देवे हैं, और अगर इनकी एक किस्त तूट जावे, तो भाया यू पीछे पढ़ जावे, कि जैसे लोन न लिया हो, कोई कतल कर दिया हो हे माता रानी, कर्जे से दूर राखिये, ओ भाया, तन्नेक पते की बात बता हूँ, और उधार का पैसा, शुरू शुरू में अच्छा लागे, बाद में तो ये चुईंगम कितरे हो जावे हैं, ना स्वाद आवे, ना खतम होने का नाम ले, बस चवाए जाओ, चवाए ज रब भाहरा, क्यों, भाहरा, चाय बना रहूं, बगड़ी रहे, बाद मा बना लिए चाय, यहाँ पहला, राम राम भीमा भाई, राम राम तो ठीक सा है, वो पैसे, पैसे का, रक्टेव यहोत है पैसे का, ना सल, ना सूद, है, अर तुम गाइब कहा हो रहा है, नहीं गाइब कहीची नहीं था भाई, वो क्या है कि थोड़ा धंदा-मंदा चल आ है, मैं तीन दिन में दे दूँगा, कसम गाता हूं, तीन दिन में सब सूद समयीं, शूद पर देना बंद कर? गोली न देरूं भई, भगवान का सम में तीन देरूं भई जा वाओ तो दिन तीन दिन है? ओय हरामी रुक साले ये है जगमोहन की बीवी दुरगा घुस्सा हमेसा इसकी नाक पर सवार रहता है कहीं की महरानी है तु? रोज रोज का नाटा के देरा चल चुपचा पीछे हट जा मैं भी देखती हूँ कि आस तु पानी कैसे भर के लेके जाती है देख दुरगा, मेरे मुह मतलब बता रही हूँ नहीं को मैं करा मुह तोड़ दूगी अभी जा साली कभी आपको कमती तोला है आपको तो मेशा फालतु तोल कर देते हैं हाँ हाँ सब पता है मुझे क्या आग है भाई, क्या आग है चायवली की भी क्या किस्मत है कितनी सुंदर भीवी लेकर बैठा है ये गोवी कितने की दी? बीस रुपे पाओ आलू? तीस रुपे किलो 15 कि लिए थे पिछली बार क्या करें बेंजी सबजी पीछे सही महंगी आ रही है सब पता है मुझे कितनी महंगी आ रही है टैंशन क्यू ले रही हो जानेमन पैसे हम दे देंगे ले लो जितनी सबजी लेनी है बदले में बस थोड़ा सा प्यार देगी हो तो प्यार यहीं लेगा कि आगे पीछे छुपके दूँ तेरी मर्जी है हम तो साले बेशरम है हमे तो जहां दोगी हम तो हा लेलेंगे अच्छा जहांदोंगी वहाँ लेलेगा तो यह ले प्यार शॉले आपनी प्यार बड़ा कुझे प्यार चाहिए जाहो अपनी मां को दे प्यार ता ऐसि噗ी से घीजकी आउर दृकρέ ना इसके बाढ़ा का आथ मत लगा लगा लिगी नहीं लगेगी बस ना आपका जोड़ता मभी मभाई इसको माफ कर दो बस जगमों इससे समझा ले इससे समझाले ने तो काटका नदीम अपका लेगी भी माइब वंदू करने जाएगी पुलिस वड़े रपट पी नहीं लिखें तो पैसे बाद मैं पहला इसे ठागे ले जाओंगा मैं बड़बोली है मैं समझा लूगा इसका बड़बोला पंदिकाल दूगा एक मिनट से पहला पैसे बाद मैं अगर तीन दिन में पैसे नहीं आये तो पहला या लुगाई मारिया वेली पे चाहिए मुझे समझगा बात तीन दिन का मतलब तीन तीन दिन में दे दूगा तीन तपठथा पहक दूंगा तीन दिन पूरे पैसे दूंगा पर आप जिन दोखना है जड़े होले हैं मुझे बच्चों का क्या होता अरे हाँ हाँ तुम्हाइ साथ तो बावली हो गई हुँ मैं अब मिला कैसे मुझे शादी करके क्या मिला जब से शादी हुई है जिन्दगी हराम हो गई है रोज रोज कोई न कोई तमाशन लगा रहता है जिन्दगी हराम हो गई है तेरी वाह वाह जिन्दगी हराम हो गई है तू बड़ा दूर में जली में डाल डाल के खिला रही है मुझे एक तो समझा रहा हूं कि तु जब से शादी होई है एक दिन सुकानी देखा अरे पादल हो गई हो मैं घर में राशन तक नहीं है तु भी का दुन्डों के पीछे लगी होई है कोई भरोसा है उनका कल को गुली चला दिया तू मर जाए किया मैं मर जाओंगा बच्चों का क्या होगा मैं ते राज जोडता ह करें चुप रहे और तीन दिन में पैसे देने है कहां से लाओगे इतना पैसा पैसा क्या करोगे अरी तुमाशा बंजया ग्लती तुमाने क्या जवाब है यहां करोगे तुमारी जवाब का ने पर बढ़ो ना किसी से एक करजा उतारने के लिए दूसरा करजा अरे ऐसे तु कुट-कुट के मढ़ जाएंगे हम शेहर चलो दो पैसे साथ में कमा लेंगे हम महनत कर लेंगे लेकिन नहीं तुम्हारे कान में जू तक नहीं की जादा बूलने की ज़रूत नहीं है मैं तेरे हाथ जोडता हूं सांतरे सब कीख हो जाएगा हेलो हरीलाल भाया हां भाया सोदा मंचूर है कल में कुदाम पर आऊंगा और दो लाग रुपे लगत ले जाऊंगा और अपना माल दिरे जाऊंगा ठीक है भाया सोदा डन चीज मारी हो गई भाया अब किसी और को मत बेचना शिरी भाई हारीलाल जुवान का पक्का आदमी है बेफिकर हो जा कलाकर अपना समान ले जाईयो पर भाया कल अगर ये सोदा ना उठा तो मैं भाव बढ़ा दूंगा ठीक है जै माता की बोला था ना सोदा उठा पड़ा है मिर्ची मिर्ची अरे भाया जरा थोड़ा पानी दियो बच्चे को मिर्ची लग रही है लाया जी बेटा दू धाई खाया कर शरीर को लगेगा और थोड़ा दिमाग भी तेज होगा ये चावमीं शावमीं से कुछ नी होने वाला सब बेकार की चीजे है इतने मिर्ची तो नहीं डा और कुछ नहीं अभी कुछ नहीं पर भाया तेरी चाय तो बड़ी चोकस थी मज़ा आ गया धन्यबाद जी इस जग्गु टी स्टाल का अलू गोभी खावगे तो देखना कभी जिंदगी में जग्गु टी स्टाल नहीं बूलोगे अच्छा ठीक है भाया अगर लंच टैम तक मेरा ड्राइवर नहीं आया तो तेरे आलू गोभी भी चेख लेंगे अजे ड्राइवर कहां गया है पस यही पेट्रोल पंप तक गया जरा डीजल लेने अजी पंप से आधा कान में दो घंटे लगेंगे जी तब तक एसा करते हैं लंच बनाते हैं जी लंच करो मजे कर प्रभू इच्छ बलवान है भाया पर तब तक तो कप चाय और पिला दे चाय हाँ जी लोजी अभी चाय चीनी जैसी पीछे राखी ती रैसी राखियो बरे चीनी दार आदमी हो भाई आझाँ सिन आपियो ब किल आप तक। अ करो कि लोगना है ट। कि एड़ेब खिड नड़े आड़े हैं कि अब आख दो कि अब निए बब दो बार साव आप बुराना माने देख बात पूछें पूछ भाया घढ़ं साहब, यह मेरी समझ में नहीं आया कि आप दो-दो कफ चाई मगा के पीते हैं और दोनों कप सामने रख लेते हैं कभी इस कप से, कभी इस कप से ये राज क्या है इसमें वहाँ भाई साब, आपकी बात ने तो मेरा दिल छूलिया अब मैं आपको ऐसी कड़क और बढ़िया मीठी चाय पिलाता हूं कि आपको बजा आजाएगा और ये चाय मेरी तरब से एक दम फ्री मो अरे नहीं भाई ये काम मत करियो प्यार सम्मान अपनी जिगह पर और धन्दा अपनी जिगह पर धन्दे में डिसकाउंट तो हो सके पर ये फ्री वाला काम ना करिये भाया काम डूब जावेगा अरे भाई भाई धन्दा तो कोई आप से सीखे बड़े तजुर्वेकार है भाई साब आप तो है हलो हाँ भाया सब ठीक है ना अरे चीज एक नंबर की है अपनी तसल्ली करके ही आपको दिखाई है समझ ले की पहाड कोद कर हीरा ढूंडा है अरे तसल्ड़े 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 अरे पहाँ रगाई है पाप्पू, पाप्पू, इस लड़की संग खेल लूँ हाजा खेल ले, ठीक है ना भाया मैं भी खेलो तेरे संगं तेरा नाम क्या है निक दिश्ग और तेरा गुंज आ तरे को इन खेलना ही आता है तु मुझा हर भी बोल देख है तु नहीं कर तु नहींा है अगर उर्टा सुन नहीं सकती तो बोला भी मत कर शुरुडवाद तो नहीं करी थी मैं जो मर्जी बोलू मेरा स्टापु है मैं जो बोलू वही होगा ये क्या बात हुई हाँ यही बात है खेलने तो खेलने तो जो जा यहां से ठीक है चल पहर मेरी दूस तेरी और मैं दो बारी लूँगी ये कैसे खेल खेलती है तू रहने दे तू तेरी बसकी बात नहीं खेलना तू जाए यहां से तू डर पोक है अच्छा डर पोक नहीं है तो खेल जिपचाब अभी पता सल जाएगा ठीक है पंचाब प्रशड़वन किसका बारilsए नहीं है करे दू दु भाइब कर दू जबनीक सबस्राग peacát कि आए लाएगा पोक का पोक है कि वहां सबस्जश को रको है लो जी भाई साफ बन गई आपकी चाय, चाय पियो और मजे लो अले सुनो, अज बिजली का बिल भर के आना है, याद है ना? दज तरी की बूली के हमें बस तुमसे तो कोई उमीद ही नहीं की जा सकती, तुम्हे हर चीज मैं ही याद दिलाओं सुनो, वो बनिये के यहां से कपड़े दोने के साबुन और वो बच्चों की बालो में लगाने वाली रंग भी रंग की चिम्टियां होती है ना? ले कराना, भूल मज जाना और तुम्हारे लिए क्या लओं? अरे रहने दो, तुम तो यही सब समालो वो ही बहुत बड़ी बात है, मेरी जिंदेगी सवर जाएगी अच्छा तु कहां जा रही है? कपड़े सुखाने अरे कपड़े मैं सुखा दूँगा, तू चली जा बजार जो को हिलाना ले आपने लेल ले आ बच्छों के लीले जा हां बस, दिन भर जब देखो मसकरी, घर समभालो यह समभालो वो समभालो तुम तो दुकान समभालो बस अपनी ऐलो जी दुकान समाले लो केकान यह क्या देलो भाई साहब ईङद कि चान्नी है और विध क्या धा निया है दिन भर फुपकारती है ? याई जी लेकिन भाईस साहब यह दिल की बड़ी अच्छी तोस्तुमिन द्रू जी अदर भराफ है भराफ पूरे मुहले में इसकी जो इज्जत है किसी की नहीं है, सच कहरू हूँ मैं, मुझे तो कोई सलाम तक नहीं करता है, इसके तो पैर चू चू के जाते हैं बच्चे जितने भी, ऐसा लगता है जैसे उसकी लिमाच था दिया है, हाँ और मैं जगमान, क्या आल है तेरे, जी महर्बानी है जी आपके, चल फटा फट बारा नहीं है बारा, जी ये, आठ, आठ ही अंडे हैं जी, त्यागे सुना भे, हम, साले की दुकान बहुत चल रही है आजकल, इसकी तो फटिक लगता बढ़ानी पड़ेगी, कोई बात नहीं सर, छोड़ दो इसे, बाद में देख लेंगे, ठीक है बाई, दे दे, आठ से एकाम चला ले ना जी, धूब से कोई नहीं मरता है, भूग से जरूर मर जाते हैं, आठ अंडे, इनका पाफ देख यहां बैठके, करेब होना भी पाफ है, सला, और भईया, बागे सब ठीक चल रहा है, आज़े, सब ठीक चल रहा है, महरवानी है आपकी, बहुत कंप्लेंट आ रही है तेरे नाम की, नहीं साब मैं तो अपनी बच्चों के साथ शामती से रहे हूं, काई की कंप्लेंट, सोना है, आज़कल दुकान में नशावशा रखने लगा है, अरे साब कैसी बाते कर रहे हैं, बड़ी के बंडल भी नहीं है हमारी दुकान में तो, देख लीजी आप चलो, देख ले, लंबा जाएगा, अरे साब कैसी बाते कर रहे हैं, मैं तो कुछ करता ही नहीं हूं, अपनी दुकान चलाता हूं बस, घर में बार नहीं निकलता, कभी-कभी चला जादू, सामाल लाने के लिए, उसके बाद तो, दुकान पही रहता हूं, और कुछ नहीं करता हूं, ठीक है, चल बटे आगे, निकल, सालिख, आज फिर पैसे देखे नहीं गए, ये अपने बाप के दुकान समझते हैं, देखा साब, खाकी बर्दी करो, हम जैसे गरीवों को भी नहीं बख्षते, इनकी इजद करो तो मरें, ना करो तो मरें, सुनो, क्या, पैसे देखे गए हैं, कमीने, अरे वो पिलि पैसे मांगे थे, तुमने पैसे मांगे थे, अरे, कैसे, कैसे मांगता, पैसे मांगे थे, के नहीं, अरे, वो पैसे मांगे थे, के नहीं, अरे, वो पुछा मांगे थे, के नहीं, अरे, नहीं मांगे थे, ये ही तो, ये ही तो बात है, घर में खाने को नहीं है, और तुमने अगर एसा ही चलता रहा ना तो दाने-दाने को मोहताज हो जाएंगे एक दिन, देख ले ना हेलो, देखिए भाई साब, अरे मैं घलत कह रहा हूँ, पुलिस वालों से पैसे लेके कौन मुशिबत मोर ले अरे अभी तो आठ हंडे लेगे भाई साब, एक बार तो उनके घर का गयस खतम हो गया तो पूरा सिलेंडर उठा के ले गये थे, जब सिलेंडर खतम हो गया तब वापस किया उन्होंने, हम तो भूके मर गये थे, बगर सिलेंडर के मेरा दंदा बंद हो गया था कि बुरा ना मने तो एक बात बुलू जग मोहन जी बोलो जी बात तो तेरी भीवी ठीक ही कह रही है अगर आदमी की गुंजाइश ना हो तो ये सब समास सेवा नहीं करनी चाहिए एक बर हिम्मत करके सामने वाले को मना कर देना चाहिए क्या कर लेगा कोई फासी थोड़ी और इन पुलिस वालों से बिगाड़ेंगे तो ये पूरा धंदा मेरा बंद करवा देंगे क्या करें भाई साथ समझ में नहीं आता मैं अरे आप से क्या बता है मेरी तीन बेटियां थी तीन बेटियों में एक बड़ी बाली की जब मैंने शादी की तो डेल लाग कमेर उप देख जगमुहन सही वक्त पर सही कदम उठाने से जिंद्गी की परेशानिया काफी हद तक कम की जा सकती है तुम अन्य बढ़िया आदमी लग रहा है एकदम खरा सोना इसलिए मेरी बात को ध्यान से सुन और सोच समझ कर जवाब दियो ठीक है मैं तन्ने इस लाल्टेन के पूरे 25,000 रुपे दूगा तु यह लाल्टेन मन नहें बेच दे 25,000 इस लाल्टेन के हां हां 25,000 रुपे इस लाल्टेन के नकद एक ही बार में तीरी सारी परेशानिया दूर हो जाएंगी कि सोच ले तेरी मर्जी है किसमत बार बार साथ लिए तक चिस हजार रुपर बढ़ी दगभा दरे भाया लक्षनी माता तेरा दरवच्चा खटकटा रही है एक दब बढ़िया दाम दे रहा हूं इसके भाई साब ठीक कह रहे हो इतने पैसों में तो हमारी परिशान ये की बा करें पां अर्म करो मैं साथनि का थाडमी का था कुछ नहीं हो सकता अर्टा कर आअन सब्सक्श्रादादा पाइं कि टे Curiosity.. अ किया है। किया भात कर रहे थे उससे। अरे कुछ नहीं है सई हुआ अपने वहाँ घर परवियार की बात कर रहाँ है। हाँ सब सुन लिया है मैने। अगर तुमारी खटारा लाल टेन को पच्छी हजार रुपे देके वह खरीद रहा है। तो भेच क्यों नहीं दयतें, क्यूं पिष्य पड़े हुए उस टीच के? अरे तूसे घटार कह रही है? मैं बुड़ा हो जाँगो मुझे भी भी घटार कही क्या? क्यों भेच दो में? खटार नहीं है लालतने, लालतन पता नहीं पता नहीं क्या है मेरे लिए? समय पे है अच्छी लगती है बाद में पश्टा होना पड़ता है अरे मैं लाल टेन बेज के पच्टाऊंगा मैं ऐसे नहीं पच्टाता समझती नहीं बात को यही यही काम है तुम्हारा जित पकड़के बैठ जाओ लाल टेन लाल टेन अरे बेच बुचा के हटाओ उसको हमारी गरी भी मिटेगी लेकिन नहीं तुम्हें इतनी सी बास समझे भी पड़ती अरे दुरगा मैं अंकल यह मुझे मार के आगें नहीं अंकल बटेम अरे इतरा बटाता हो तुछी मैं भाप यह मुझे मार रही है रायरे नहीं मिलको मार का है असने अप्ण मार रहा है नहीं खूट गहेरहिant मैं यदक षुवा अंन खोलो ठीम हरो बिट चोट लग जा यधिल बटे शूट पढ़ने लिखने में बड़ी होशार है और इसे बड़ी है रतना वो तो इससे जादा पढ़ाखू है वो गई हुए स्कूल आएगी चार साड़े चार बजे तक वो तो कहती है साप की मैं पढ़ लेकर जज़ बनूगी बहुत बड़ी अफसर बनूगी मेरी तो छाती चोड़ी हो जाती है साप जब वो कहती है ज़ज बनूगी और इसे बड़ी वाली उसकी शादी कर दी है वहाँ खुष अपनी ससुडाल में बच्चे खुष मैं खुष बेटियां भगवान की देन होती है साप अधिये जब से तीनों में से छोटी वाली आई है तब से तो मेरी दुकान थोड़ा चलने लगी है ठीक ठाक बड़ी वाली की शादी का करजा तो चुकी जाएगा जिस घर में बेटियां होती है भाई साब वो घर स्वर्ग होता है क क्यों गल्ट कर रहा हूं लाख टक्य की वात कहीं भाया बेटियों से ही तो घर की रोनक है जी भाई साब रतना बेटी ये बैग अपनी मम्मे को दे दियो अरे साब यही है मेरी बेटी रतना यही कहती है कि पापा मैं बड़े होकर पढ़लिक कर मैं जज बनूगी अब अगर यह जज बन गई तो मैं तो समझ लो बेडा पार है हु अद्छिखें गहाऊं है क्या हुआ जल्दीशुट्य हो गई बेटा क्या हुआ हुआ झार समय है अरे, तो खुश हो, कपड़े बदल खेल, चल, हे बेटा, बेटा, क्या हुआ, ओ, बेटा, बेटा, अरे, बेटा, जल्दी शुटी होगी स्कूल से, क्या हुआ, मास्टर जी नी आए, अरे, बेटा, अरे, क्या हुआ, मेरे बच्चे, क्या हुआ, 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 क्या स्कूल से निकाल दिया गया हमारी रतना को स्कूल से निकाल दिया क्यों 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 पूछ रहे हो क्यों कुछ होश है तुम्हें अरी च्छे महीने से स्कूल की फीस नहीं भरी है निकालेंगे नहीं तो क्या करेंगे बोलो चुप क्यों जवाब दो अरे बोलते क्यों नहीं हो अब लोग अपने बच्चों के लिए पता नी क्या क्या कर रहे है और हमसे इनकी फीस तक भी भरी जारी इससे जादा और बुरा क्या हो सकता है वह मारे साथ अब बुद बन के क्यों खड़े हो जब आप दो क्या ऐसे बच्चों के परवरिष करोगे मैंने आपसे अपने लिए कभी कुछ नहीं मांगा लेके इन बात अगर मेरे बच्चों पे आई ना तो मैं बिल्कुल बरदाश्च नहीं करूंगी अरे मैं भी दिन रात लगा रहता हूं कोशिश तो कर रहा हूं और बता क्या करो अरे हैसे कोशिश करने का क्या फाइदा कि हाथ में कुछ ना लगे पैसे नहीं हों कि तो गुजारत कैसे होगा अरे माबाप का फर्ज सिर्फ जनम दे नहीं नहीं उनको पालना उनको संस्कार देन भी जो में नहीं कर पाया मैं मेरे बच्चों को रोतावा नहीं देख सकती बिलकुल नहीं देख सकती कि के रही है तो एक एक पैसे के लिए तरस रहे हम एसे कब तक चलेगा तोट गही हो आज मैं क्या यह दिर दिखाने के लिए मुझस से शाधी करी थी कोट-कोट के मर रही हूं मैं इतना भी बस मैंने अपने आपको आज से पहले कभी नहीं समझा कंड़ा अरे है म्या थाइख अंगया हूं क्या करों क्या अपाद से चीने का क्या बादय से चीना का यह पने बच्छों को खुछ नहीं रख सकता मुझे जीनने कोई हाग लिए में अपड़े हाँ कि था उरां के लिए करद एकारो अचार थे शुर्दे बज़ हो जाता है लोग जाता है वहा जाता है पादर में हो जढ़ ए ऊचर्दे बज़ डिदू हो जोड़ कि दए नगे ची उसके चाव जैस तर से अए करद नहीं है कर दोसा हुआ इस फिट नहीं है एक खता है जोर च्णकू! मैं ही तो लोगा! सक्षक ओगी, जयाँ हो गया जग मैं जग मंत को किया लगाए तो? तो चंपे मजे बंगे। मन्यादफर programme के आउल होगा त्री पत्री के यह होगा मैं तंगा के आँग हूँ मैं क्या करूं मैं निए कुछ नहीं रहता कंदू जोबा अपने बच्चों के लिए नहीं रख सकता उसकी जिंदगी किस काम की बाई साब बड़ी बेटी की शादी की मैंने तेर्ड लाग का करजा मेरे ऊपर चल गया उसी को तानने में लगा हुआ हूँ अब ये दो मेरी बेटी और हैं उनकी परवाह है उनकी फिकर मुझे खा जाती है और ये इन पेचारी का जीना में नर्ग कर रखा है मैं क्या अ花 smart hoe salause मर्ने के सिवा पचा ही है वाढ़ जेवह कित्नी आइसानी से तैने मरने की बड़ें की बात के जीवनिया अरे हजारो क्रोड रुपया देकर भी एक सास ने खरीच सकता कोई एक अनिमोल वर्दान है भगवान का मानव जीवन और तू उसे खतम करने चला है अरे भाई साहब सला देना असान है मुझे क्या गज़रीय में ही जानता हूँ एक गरीब का दुख दर्द क्या है आप नहीं समझेंगे क्या मैं नहीं समझेंगा गरीब का दुख दर्द अरे जगमोहन मेरा बाप एक दिहारी मजदूर था हमें सुबह नहीं पता होता था कि शाम को हमें खाना मिलेगा नहीं मिलेगा सारी जिंदियी lymposť के नीचे बैट कर बढ़ाई करके आज इस मुकाम पे पोंचे हैं और तु मुझे करा हैं? मुझे करी भी भी नहीं बता? अरे अपनी मेहनत और मजदूरी से और अपनी इमान्दरी से अज इस मुकाम पे पोचे हैं अगर मैं तिरी तरहा होसला आर जाता या मेरा बाप तिरी तरहा होसला आर जाता तो मैं कहा होता? और हाँ, तुने ये बात बहुत सही कही, कि उपदेश दिना बहुत असान है, तो चल अब सलानी देता, अब कुछ काम की बात करता हूं, इसलिए अब जो मैं कहने जा रहा हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनियो जगमोहन, तेरी बड़ी बेटी की शादी में तन ने 1.5 लाख क अभी, बोल, हाँ, तीन लाख, हाँ, तीन लाख रुपे, इतने में तो तेरी दोनों बिट्यों की शादी खुब धुमदाम सो हो जाएगी ना, क्यों, ठीक क्यारों ने जगमोहन, अरे क्यों मजा कर रहे हैं बाई साफ, इतने की तो मेरी जुगी भी नहीं है, आपको देन पूरे तीन लाख रुपे तुझे तेरी उस लाल टेन के, इतने में तो तेरी सारी परेशने दूर हो जाएगी, बोल, बेचेगा, तीन लाख? हाँ, बीस दो, बीस दो, ना, के बात भाया, सोदा अच्छा लगा के, चल तेरे ले थोड़ा हो अरसान कर देता हम, तो फिर अच्छा लगा के, पूरे पांच लाख रुपे देता हम, नकद, वो भी अभी इसी समय, बोल, सौदा मन्जूर है, बेचेगा, बेचेगा? बाई साथ, आपको गलत प्रेवी होए, अर ये लाल्टेन किसी काम की नहीं है, बहुत पुरानी है, इसके तो कबारी सौ रुपे भी नहीं देगा, इसमें कोई हीरे जवारात नहीं चोड़े, गलत मौलभाव में नहीं करूँगा, बाई साथ, इतने पैसे लोटानी की ही मैं कहां से लोटा हूँगा आपको पैसे, मैं माफी चाहता हूँ, मैं नहीं बीच पाऊँगा ये लाल्टेन भाया देख, लाल्टेन थारी है, तो बेचना या ना बेचना ये थारी मरजी तू मनने बढ़िया और शरी फादी में लगे हैं, इसलिए बढ़िया मोल दे रहा हूँ थारी चीज़ का भाया एक बार फिर सोच ले तेरी आगे की जिंदिगी बड़े अराम से कड़ जाएवेगी सोच ले इस बात को चल ठीक है, तेरे लिए सोदा थोड़ा सा और असान कर देता हूँ कीमत को थोड़ी सी और बढाता हूँ अब मैं तुझे इस लाल टेन के छे लाख रुप जिता हूँ छे लाख? साथ लाख आथ लाख मौला चल तुझे पूरो तस लाख देता हूँ नकद, वो भी अभी इसी समय है, बोल सोदा मंजूर या मैं जाओं बेचेगा बोल बेचेगा जगमोहन है सोदा मंजूर बोल बेचेगा नहीं, नहीं भाई साथ, सौदा मंजूर है मंजूर है मंजूर है, लाटेन आपकी भाई साथ, मैंने जानता है आपको नहीं कहां से आये हैं लेकिन आप मेरे लिए भगवान से कब नहीं हैं, भाई साथ आरे जगमोहन, मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं अभी तुम्हारी तरह एक मामूली इंसान हूँ यह जो भी कुछ हो रहा है ना, उस परमपिता परमात्मा की इच्छा से हो रहा है यह प्रभू, आप अंतरियामी हैं, आप तो नहीं आएं, लेकिन आप नमना फरिष्टा भी दिया मैंने तो सुना था, कि भगवान देता है तो छपर फाल के देता है बड़ी महरवानी है प्रभू आपकी, दुर्गा देखा, हमारा प्रभू कितना दयालू है बेठे-बेठे हमारे भाग जगा दिये भाई साब, असल में तो दीवाली आज हमारे घर में है, आपका कैसे शुक्रियादा करू अपनी लाल टेम देकर ओ दीवान, जा गाड़ी से मेरा ब्रीफ केस लेकरा हाँ अपनी याप अपनी आपका आपका हुआ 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 है कि बापु हाँ यह के कर दिया आज आपने मैं तो आपको बहुत समझदार समझता था धंदे में आपका कोई सानी नहीं है अगर मदद ही करनी थी तो दर्म काते दस बीस हजार दे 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 यह सो रुपे के लाल टेन के दसलाक रुपे देने की क्या जूरुएत थी यह तो घण हाँ यह बापु हाँ यह बात ठीक है कि मैंने सो रुपे की कबाड़ की लाल टेन दस लाख में खरी दी ताकि जगमोहन अपने परिवार के साथ नई जिंदिगी फिर से शुरू कर सके अगर मैं जोर लगाता तो यह लाल टेन पंद्रा बीस हजार में कहीं भी सकता था अग मेरा मुनाफ़ा जरूवत से कई गुना पड़ा था इसलिए मैंने इस लाल टेन को बीस हजार के जिगे दस लाख रुपे में खरीदा मतलब मतलब यह बेटा कि यह लाल टेन इस्ट इंडिया कंपनी के जमाने का है लगभग धाई सो साल से भी ज्यादा पुराना यह एक एंटीक पीस है और जब मैंने इस लाल टेन की फोटो को लंदन मुजयम में में मेल करा तो उन्होंने इस लाल टेन की खीमत दो करोड रुपे लगाई आरे चीज एक नंबर की है अपनी तसलिए करके चीज आपको दिखाई है पापू हाँ इस लड़की संग खेल लूँ हाँ जा खेल ले हाँ ठीक है ना भाया और इस लाल टेन की कीमत का दस टका यानी बीस लाख रुपे एडवांस मेरे अकाउंट में आभी गया और जो लाल टेन जगमोहन के लिए कबाड थी मैंने उसकी इंटरनेशनल वेल्यू लगा कर इसे अनमोल बना दिया अब इतने बड़े मुनाफे से मैं भी खुश और दसलाख रुपे से जगमोहन भी खुश दोनों खुश दोनों का भला हो गया कुछ बात है तेरे बाप्व में वरना यूई लोग हरीलाल भूत का लोगा नहीं वानते वाप्व आपने तो कमाल कर दी आप तो चैंपियन हो दिवान चल गाड़ी वपस बोल होटल की साइड फिर कभी देखेंगे क्योंकि खल हम इस लाल टेन को म्यूजियम पोचाने के लिए लंदन जा रहे है चल तेरी मां को फोन लगाते है तो हमनों हो मेरी भूदणी तेरे कपल लगते पैक करने कल गुवाड़े करने लंदन लेका जारा हू गाड़ी मुडवाकर सेठ हरीलाल भूत अगले दिन अपने बेटे निकुन्ज और पतनी चांदनी के साथ हवाई जहाज की विजनिस कलास की टिकेट लेकर लंदन चला गया उस तिन मैंने अपने मालिक से एक बात सीखी के धंधे में अपने मुनाफे के साथ साथ सामने वाले के मुनाफे को भी ध्यान में रखना पड़ता है तब ही वो मुनाफा आपका असल मुनाफ़ा माना जाता है सारे हिदर से होंगे You will be focused in the crowd Music बजाएगा loud loud सब बोलेंगे ना कोई भागी जैसा है साही मैं यार सिर्फ पैसे की दुनिया है भाई हो तेरे पास तेरे पास तेरे पास अगर भाई पैसा है तेरे पास अगर भाई पैसा है तेरे पास अगर भाई पैसा है आगजी के पास ये तोड़ा आगजी के पास ये ओवर बंदे की नहीं यहाँ सब पैसे की पोवर जब ठेरो नोट कमाएगा तु नजर में सब की आएगा तु जिससे मिलना चाहता है वो तुसे मिलने आएगा तेरी वाइरल होगी रील तु भी करेगा फेमस फील जब सहेंगे नाबंदा ऐसा वैसा है तेरे पास अगर भाई पैसा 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 है पैसा है इतना के भड़ दू चकूजी में हाजी हाँ पैसा अब इतना सरूरी अब पीछे है शहर अब पैसा ही फ्रेंड, बदलता हर चौविस खंटे में प्लान, जेव मेनी लोडेड है प्रॉफिट पे प्रॉफिट, अब सारी रात पैसे को करूँ मैं स्पेंड, ने नोटों की बारिश में दिखरा नी कुछ, बंदा मैं सेम, बस बदल गए लुक्स, यो तो मैं सॉफ्ट नेजर से हाट, रहते साथ मेरे आटाओं बोडिगाट, सब हो गए है पागल ये जान के मैंने घर रेद ली चब्गू की लाल तेन, शहर में शोर तू बैठा देख, मेरे पास चब्गू की लाल तेन, हाँ जी हाँ चब्गू की लाल तेन, मेरे पे अगर भाई, पैसा है तेरे पास अगर भाई, पैसा है तेरे पास अगर भाई, पैसा है तेरे पास अगर भाई, पैसा है झाल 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 झाल